नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस video में हम लोग Cp और Cv के रिगार्डिंग कुछ numerical problems को देखेंगे। मेरे प्यारे व्यूअर्स, इसके पहले हम लोगों ने जितने भी टॉपिक्स डिस्कस किए उन सब पर numerical problems हम लोगों ने डिस्कस किया था, जैसे कि work done in isothermal process और एडियाबैटिक प्रोसेस, इन पर भी जो है numerical problems हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो अगर आपने वो video नहीं देखा है तो देखिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो हमारा सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल आपके सामने है, that is question number 1। Okay, question number 1 क्या कह रहा है साथियों? क्वेश्चन नंबर 1 ये कह रहा है कि difference in two specific heats of a gas is 6000, this is 6000, 6000 joule per KG per kelvin given है। Okay, the ratio of two specific heats is 1.6, find the two specific heats. Okay, देखिए प्यारे साथियों, हमारे पास क्या क्या गिवन है। एक तो हमारे पास गिवन है दो स्पेसिफिक हीट्स के बीच का difference, that is 6000 joule per KG per kelvin. Okay, तो पहले तो हमें लिख लेना चाहिए कि हमारे पास गिवन क्या क्या है ना। हमारे पास गिवन है Cp minus Cv is equal to 6000 joule per KG per kelvin given है हमारे पास। ओके, साथ ही साथ प्यारे साथियों हमारे पास गिवन क्या है, हमारे पास गिवन है ratio of two specific heats, जो दो स्पेसिफिक हीट्स है Cp और Cv, इन दोनों का रेशियो भी गिवन है। तो इसको कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं प्यारे साथियों, Cp by Cv is equal to 1.6। Okay, अब थोड़ा सा यहाँ इस पर गौर कीजिए, Cp by Cv is equal to 1.6 पर क्या हम लोग इसको कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं क्या? देखिए तो Cp is equal to 1.6 Cv के फॉर्म में। ओके, तो नाउ अब ऐसा करते हैं कि इसे, इसको जो है ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 1 और इसको ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 2। ओके, इन दोनों का प्रयोग करेंगे हम लोग आगे। हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है दोनों स्पेसिफिक हीट्स को, Cp और Cv के वैल्यूज को फाइंड आउट करना है। अब ये चीज बड़ा आसान हो गया। देखिए, अगर हम लोग इक्वेशन नंबर 2 का प्रयोग कर ले इक्वेशन नंबर 1 में, तो बहुत आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, Cv का वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, यहाँ पे लिखिए कि on taking Cp is equal to 1.6 Cv in 1, हो ना, Cp के जगह पर अगर 1.6 Cv रख दिया जाए इक्वेशन नंबर 1 में, तो क्या होगा? देखिए होगा ये, Cp के जगह पर क्या रखना है, अ, 1.6 Cv minus Cv is equal to 6000 joule per KG per kelvin. Okay, now आप माइनस करिए तो 1.6 Cv minus Cv को माइनस करोगे आप तो आपको मिलेगा 0.6 Cv is equal to 6000 Okay, now see here, Cv is equal to 6000 by 0.6 हो जाएगा। ओके, अब जब आप 6000 को 0.6 से डिवाइड करते हो तो आपको इसका वैल्यू मिलेगा 10 पे पावर 4। एंड नाउ इसका जो यूनिट होगा वो होगा जूल पर केजी पर केल्विन। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमें Cv का वैल्यू मिल रहा है। Cv is equal to 10 पे पावर 4 जूल पर केजी पर केल्विन। ओके, तो ये क्या हो गया, एक स्पेसिफिक हीट का वैल्यू हो गया है ना, specific heat at constant volume का। अब Cp का वैल्यू कैसे निकाला जाए ना, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 2 का प्रयोग करेंगे। Now from 2, ये जो इक्वेशन नंबर 2 है इसका, यहाँ पर क्या इक्वेशन नंबर 2 में हमारे पास है Cp is equal to 1.6 Cv है। ओके, अब चूंकि Cv का वैल्यू आ चुका है तो हम लोग क्या करेंगे, Cv का वैल्यू यहाँ पर रखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें Cp का वैल्यू मिल जाएगा। कैसे देखिए, 1.6 इंटू Cv का वैल्यू क्या है, 10 पे पावर 4 जूल पर केजी पर केल्विन। ओके, तो this is the value of Cp, specific heat at constant pressure, that is 1.6 into 10 पे power 4 joule per kg per kelvin. This is the second specific heat. तो कुछ इस प्रकार से साथियों हम लोग जो है इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ओके, इसी तरह का एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं साथियों। Okay, that is question number 2। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 2, बिल्कुल उसी तरह का है बट यहां पर थोड़ा सा वैल्यूज बदला हुआ है। देखिए, calculate the difference between two specific heats of 1 gram of nitrogen given molecular weight of nitrogen is equal to 28. Okay, J that is joule 4.2 into 10 power 7 ergs per calorie, T जो नॉर्मल टेम्परेचर है that is 273 kelvin, P जो है यहाँ पर प्रेशर है, नॉर्मल प्रेशर, ये वैल्यू आप हर जगह देखेंगे है ना, हर जगह आपको मिलेगा ये वैल्यू। अब क्या है इस केस में हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें कैलकुलेट करना है difference between two specific heats. पिछले क्वेश्चन में क्या था, डिफरेंस अपने पास गिवन था है ना, डिफरेंस क्या था, गिवन था, बट हमें इस केस में डिफरेंस कैलकुलेट करना है। ओके ना, देखिए सबसे पहले तो हमें यहाँ लिखना ये होगा कि हमारे पास हमें पता क्या क्या है, है ना। हमें भैया पता है मोलिक्यूलर वेट पता है किसका, नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन का मोलिक्यूलर वेट कितना है, 28। ओके ना, हमारे पास 1 ग्राम मतलब जो नाइट्रोजन है उसका मास भी गिवन है that is 1 ग्राम, क्योंकि 1 ग्राम का ही स्पेसिफिक हीट के बीच का डिफरेंस फाइंड आउट करना है। ठीक, नॉर्मल टेम्परेचर गिवन है 273 केल्विन, नॉर्मल प्रेशर गिवन है हमारे पास 76 into 13.6 into 980, dynes पर सेंटीमीटर पे स्क्वायर गिवन है। ओके, डाइंस पर सेंटीमीटर पे स्क्वायर गिवन है। और साथ ही साथ हमारे पास प्यारे साथियों ये भी गिवन है J is equal to four point two into ten पे पावर सेवन अर्ज पर कैलोरी गिवन है। ओके, नाउ अब इसको सॉल्व कैसे करें, कैसे निकालेंगे हम लोग difference between two specific heats. अब साथियों आपको पता है हमारे पास एक गैस कांस्टेंट है। क्या है गैस कांस्टेंट का एक इक्वेशन होता है कुछ इस प्रकार से कि P V is equal to R T. Okay, मान लीजिए ना कि जो स्मॉल आर है ये वन ग्राम ऑफ नाइट्रोजन के लिए है ना आर है, ठीक है। ओके, मतलब वन ग्राम ऑफ नाइट्रोजन के लिए ये गैस कांस्टेंट है आर। कैपिटल आर जो है वो नहीं ले रहे, स्मॉल आर ले रहे हैं, ठीक है। P V is equal to R T. तो यहां से हम लोग को आर का वैल्यू कुछ ऐसा मिलेगा, R is equal to P V by T. Okay, हमारे पास प्रेशर भी है, टेम्परेचर भी है, लेकिन वॉल्यूम नहीं है। पहले वॉल्यूम फाइंड आउट करना होगा तभी हम लोग को आर का वैल्यू मिलेगा। अब आप कहोगे कि आर का वैल्यू निकालने की क्या ज़रूरत है हम लोगों को, तो देखिए प्यारे साथियों हमें पता है ना कि जो Cp माइनस Cv होता है ये किससे इक्वल होता है, ये इक्वल होता है R बाई J से। चूंकि यहाँ पर J गिवन है इसलिए हम लोग इसी फॉर्मूला का प्रयोग करेंगे। तो इस केस में J तो हमारे पास गिवन है साथियों, लेकिन हमारे पास R नहीं है। ओके, तो पहले क्या करना होगा, R निकालना होगा, है ना, तभी तो हम लोग इस फॉर्मूला का प्रयोग कर पाएंगे, है ना। आइए देखिए हम लोगों को सबसे पहले यहाँ पर R का वैल्यू निकालना होगा, लेकिन चूंकि हमारे पास वॉल्यूम नहीं है तो चलिए पहले वॉल्यूम निकाल लेते हैं। वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है डेंसिटी बाई मास। अब चूंकि जो डेंसिटी होता है ना one mole of every gas का, वो होता है twenty two thousand four hundred. Okay, और यहाँ पर हमारे पास मोलिक्यूलर वेट जो गिवन है वो कितना है, ट्वेंटी एट है। ओके, क्योंकि वॉल्यूम है मोलिक्यूलर वेट का ही प्रयोग करेंगे। जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपको इसका वैल्यू मिलेगा एट हंड्रेड सेंटीमीटर पर क्यूब मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका वॉल्यूम। अब आप बहुत इजीली are का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर लिखते हैं हम लोग, देखिए now R is equal to P V, है ना। तो P का वैल्यू कितना है, seventy six into thirteen point six into nine hundred eighty है। ओके, एंड वॉल्यूम कितना है एट हंड्रेड, ठीक, डिवाइडेड बाय टी है, टी कितना है टू सेवेंटी थ्री केल्विन है। अब आप जो है इसको जब सॉल्व करते हैं तो इसका वैल्यू कितना मिलेगा, देखिए आप सॉल्व करके देख सकते हैं इसको, ठीक है। हम लोग यहाँ पर टोटल कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं। ओके, देखिए कितना इसका वैल्यू आएगा, इसका वैल्यू आएगा two point nine six eight into ten पे पावर सिक्स अर्ज पर ग्राम पर केल्विन आएगा। ओके, क्योंकि यहाँ पर इतने को मल्टीप्लाई करने में समय लगेगा, इसलिए हम लोग इसका डायरेक्ट जो वैल्यू है वो लिख रहे हैं। ओके, अब यहाँ पर हम लोग आसानी से डिफरेंस निकाल सकते हैं दो स्पेसिफिक हीट्स के बीच का, Cp माइनस Cv। अब यहाँ पर प्रयोग कीजिए, दस Cp minus Cv is equal to R by J होता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए आपके पास R का वैल्यू भी आ गया और J का तो गिवन ही है, तो बहुत आसानी से ये डिफरेंस को निकाला जा सकता है। Cp minus Cv is equal to R, R का वैल्यू कितना है two point nine six eight into ten पे पावर सिक्स बाय ये क्या है अर्थ पर ग्राम पर केल्विन है, ठीक। और ये जो है J का वैल्यू कितना है four point two into ten पे पावर सेवन अर्थ, अर्थ पर कैलोरी है, ठीक। उसी प्रकार से जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, जैसे आपने इधर सॉल्व किया उसी प्रकार इसको भी जब आप सॉल्व कीजिएगा कैलकुलेट करके, तो आपको जो इसका वैल्यू मिलेगा वो होगा zero point zero seven calorie पर ग्राम पर केल्विन। ओके, क्योंकि कैलोरी यहाँ पर क्या है बाई में है, तो ये ऊपर चला जाएगा और अर्थ और अर्थ क्या होगा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं फॉर्मूलाज का प्रयोग करते हैं ताकि numerical को सॉल्व कर सकें। तो इस क्वेश्चन में क्या था, difference between two specific heats हमें फाइंड आउट करना था one gram of nitrogen gas का। ओके, जिसके लिए हमारे पास कुछ कुछ थिंग्स यहाँ पर गिवन थे। हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले तो हम लोगों ने P V is equal to R T इसका प्रयोग किया, जो, जो गैस कांस्टेंट का इक्वेशन है या यूं कहिए जो गैस इक्वेशन है, जहां पर ये जो आर हम लोगों ने लिया ये क्या था, ये आर था आपका gas constant for one gram of nitrogen. Okay, तो हमें क्या करना था, आर का वैल्यू निकालना था। चूंकि हमें पता है Cp माइनस Cv क्या होता है, आर बाई जे होता है। चूंकि जे का वैल्यू गिवन है इसलिए हमें ये फॉर्मूला का प्रयोग करना पड़ रहा है, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या किया, आर का वैल्यू निकाला। जब आर का वैल्यू आ गया तो जे का वैल्यू भी गिवन है, तो क्या करना है, इस फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करना था, सब्स्टिट्यूट कर दिया। तो प्यारे व्यूअर्स, इस video में हम लोगों ने टोटल दो के दो क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। एक सबसे पहला क्वेश्चन वन एंड टू। ओके, हम लोग क्या करेंगे, दो तीन और क्वेश्चन Cp और Cv से रिलेटेड डिस्कस करेंगे, है ना। चूंकि इसमें टाइम लग रहा है numerical में, है ना, तो हम लोग क्या करेंगे अगले video में दो और क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे।